Hi, this is SEBI registered investment advisor, professional trader, trainer, investor Bhushan Godbole आप सबका स्वागत करता हूं। Share market में जो कंपनियां होती है हर तीन महीने के बाद रिजल्ट्स डिक्लेयर करती है, जिनको Quarterly Results कहते हैं। अब इन रिजल्ट्स को ध्यान में रखते हुए अगर आप Share Market में ट्रेडिंग की रणनीति बना रहे हैं तो किस प्रकार से यहां पे ट्रेड करें, ये आज के एपिसोड में स्टेप बाय स्टेप समझने वाले हैं। आज ये क्विक वीडियो अपलोड कर रहे हैं, लेकिन इस वीडियो में अहम जानकारी भी देने वाले हैं, तो आज के एपिसोड को ध्यान से देखना। Share Market में जो शेयर्स होते हैं ना तो ताश के पत्ते होते हैं ना तो लॉटरी के टिकट्स होते हैं। यहां पे हर एक शेयर के पीछे एक कंपनी होती है और ये जो कंपनी होती है हर तीन महीने के बाद रिजल्ट्स डिक्लेयर करती है, जिनको हम Quarterly Results कहते हैं। अब आने वाले समय में कौन सी कंपनी रिजल्ट्स डिक्लेयर करने वाली है, ये हम नेशनल स्टॉक एक्सचेंज वैसे ही बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के वेबसाइट के ऊपर चेक कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं आने वाले समय में कौन से कंपनियों के रिजल्ट्स डिक्लेयर होने वाले हैं तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं। वैसे ही अगर आपने हमारा जो एप्लीकेशन है Aryaamoney उसको डाउनलोड किया है तो उसमें भी यह सुविधा प्रोवाइड कर रहे हैं। अब अगर कोई कंपनी बेहतरीन रिजल्ट्स डिक्लेयर करती है तो वहां पे ब्लाइंडली ट्रेड नहीं करना है। अगर आप शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म के लिए ट्रेड करना चाहते हैं तो रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद अगर बेहतरीन रिजल्ट्स है तो उसके साथ बेहतरीन चार्ट स्ट्रक्चर भी होना बहुत जरूरी है। अगर कोई कंपनी बेहतरीन रिजल्ट्स डिक्लेयर करती है तो हो सकता है उस कंपनी के शेयर में ऑलरेडी पहले से ही बहुत बढ़त आ चुकी है। जिन इन्वेस्टर्स को बेहतरीन रिजल्ट्स का पहले से अंदाजा होता है वो रिजल्ट आने से पहले वहां पे खरीदारी कर लेते हैं। इसके कारण जब एक्चुअल बेहतरीन रिजल्ट्स आते हैं तब उस शेयर में हमें मालूम चलता है पहले से ही बहुत अच्छी बढ़त आ चुकी होती है। तो बेहतरीन रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद अगर चार्ट को एनालाइज करते हैं और समझ में आता है पहले से ही शेयर बहुत बढ़ चुका है, तो पहले से ही ये जो बहुत भाव में बढ़त आई है इसको कहा जाता है ये जो न्यूज है, बेहतरीन न्यूज है, वो डिस्काउंटेड है। और इन प्रकार के शेयर्स में शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म के लिए ट्रेड करना बहुत रिस्की हो सकता है। अब ऐसा भी हो सकता है बेहतरीन रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद कंपनी के शेयर में नए तेजी के आसार बन रहे हैं। अब कैसे पता करें बेहतरीन रिजल्ट के बाद क्या किसी शेयर में नए तेजी के आसार बन रहे हैं? अगर बेहतरीन रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद किसी भी कंपनी के शेयर ने लिमिटेड रेंज में कारोबार करने के बाद उससे बाहर आने के मतलब बॉक्स से बाहर आने के संकेत दिए हैं, तो हम कह सकते हैं बेहतरीन रिजल्ट के बाद बेहतरीन चार्ट स्ट्रक्चर भी है और वहां पे हम शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म के लिए ट्रेड कर सकते हैं। अब इसको एक आसान एग्जांपल से समझते हैं। रिसेंटली मुथूट फाइनेंस इस कंपनी ने बेहतरीन रिजल्ट्स डिक्लेयर किए हैं। अब बेहतरीन रिजल्ट्स आने के बाद इस कंपनी के शेयर के चार्ट को अगर हम एनालाइज करते हैं तो चार्ट पे यह समझ में आ रहा है कंपनी के शेयर ने लिमिटेड रेंज में कारोबार करने के बाद अभी लिमिटेड रेंज के बाहर बॉक्स से बाहर आने के संकेत दिए हैं, मतलब टेक्निकली ब्रेकआउट के संकेत दिए हैं। तो यहां पे हम शॉर्ट टर्म चार्ट अनुसार ट्रेडिंग की रणनीति बना सकते हैं। अब चार्ट स्ट्रक्चर अनुसार मुथूट फाइनेंस जब तक सपोर्ट के ऊपर है तब तक शॉर्ट टर्म से लेकर मीडियम टर्म में और तेजी यहां पे आ सकती है। लेकिन शेयर जो होता है वो एक दिशा में उड़ने वाला रॉकेट नहीं होता है, ऊपर नीचे होके ऊपर जाएगा। तो जब तक सपोर्ट के ऊपर है आप यहां पे शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म के लिए स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड कर सकते हैं। अब हाल ही में एचडीएफसी लिमिटेड इस कंपनी ने भी रिजल्ट्स डिक्लेयर किए हैं और रिजल्ट्स डिक्लेयर होने के बाद इस कंपनी के शेयर के चार्ट स्ट्रक्चर को एनालाइज करते हैं तो एचडीएफसी लिमिटेड इस कंपनी के शेयर ने भी चार्ट अनुसार लिमिटेड रेंज से बाहर आने के मतलब बॉक्स से बाहर आने के संकेत दिए हैं। अब आपको as a homework, as an assignment HDFC limited इस कंपनी के चार्ट को एनालाइज करना है। अब मुथूट फाइनेंस हो या एचडीएफसी लिमिटेड हो, इन दोनों कंपनियों के चार्ट कहां पे देखें? बहुत सारे ऑप्शंस हैं सर। आपने जिन ब्रोकर के यहां पे खाता खोला है उनके ऐप में जाके इन दोनों कंपनियों के चार्ट स्ट्रक्चर को आप एनालाइज कर सकते हैं। वैसे ही अगर आप Aryaamoney के मेंबर हैं तो चार्ट प्रीमियम का इस्तेमाल करते हुए भी इन दोनों कंपनियों के चार्ट स्ट्रक्चर को आप आसानी से एनालाइज कर सकते हैं। अब यहां पे मुथूट फाइनेंस हो या एचडीएफसी लिमिटेड हो, इन कंपनी के शेयर्स में अगर आप शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म के लिए ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करना है। अब इस प्रकार के जो शेयर्स होते हैं जो रिजल्ट्स डिक्लेयर होने के बाद बॉक्स से बाहर आने के संकेत देते हैं, वहां पे कितना निवेश करें, इसके लिए पहले आपको मार्केट का वैल्यूएशन चेक करना बहुत जरूरी है। अगर आपने हमारा एप्लीकेशन Aryaamoney डाउनलोड किया है तो हमारे एप्लीकेशन में हम रेगुलरली मार्केट का वैल्यूएशन सस्ता है या महंगा है इसको अपडेट करते हैं। अगर वैल्यूएशन वाइज मार्केट महंगा है तो शेयर के चार्ट स्ट्रक्चर अनुसार शेयर कितना भी बेहतरीन क्यों ना हो वहां पे कम निवेश करना है। और अगर मार्केट का वैल्यूएशन सस्ता है और चार्ट स्ट्रक्चर अनुसार कंपनी के शेयर ने बॉक्स से बाहर आने के संकेत दिए हैं तो वहां पे आप निवेश को बढ़ा सकते हैं। ट्रेडिंग करते समय मनी मैनेजमेंट के साथ ट्रेड करना होता है और जो ट्रेड कर रहे हैं शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म के लिए अगर ट्रेड कर रहे हैं तो वहां पे स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करना होता है, क्योंकि कभी भी गलत जा सकते हैं। अब एचडीएफसी बैंक और एचडीएफसी लिमिटेड दोनों कंपनियों के बिजनेस मॉडल को, बिजनेस स्ट्रक्चर को एनालाइज करें तो दोनों कंपनियों के बिजनेस मॉडल, बिजनेस स्ट्रक्चर्स बेहतरीन है। इन दोनों कंपनियों के शेयर्स में अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग कर रहे हैं तो यहां पे भी मार्केट का वैल्यूएशन महंगा होने के कारण कम निवेश करना है। देखिए, जो महंगा मार्केट होता है और महंगा कितने समय के लिए भी हो सकता है, लेकिन हमें वैल्यूएशन को ध्यान में रखते हुए निवेश करना है और इसी को इंटेलिजेंट इन्वेस्टिंग कहते हैं। 2019 में मार्केट का वैल्यूएशन महंगा था, लेकिन 2020 में जो मार्केट में गिरावट आई उस गिरावट में मार्केट का वैल्यूएशन मॉडरेट हुआ और वहां पे हमें निवेश को बढ़ाने का मौका मिला। देखिए, मार्केट में पेशेंस रखते हैं तो निवेश का पिरामिड बनाने का भी मौका मिलता है। मार्केट के वैल्यूएशन को ध्यान में रखते हुए जो शेयर्स बॉक्स से बाहर आने के संकेत दे रहे हैं, मतलब ब्रेकआउट दे रहे हैं, उन शेयर में किस प्रकार से ट्रेड करें इसके बारे में जो हमारी एक्सक्लूसिव मेथड है उसको अगर आप सीखना चाहते हैं तो हमारा जो एप्लीकेशन है Aryaamoney, उसमें जो स्मार्ट ट्रेडर ट्रेनिंग प्रोग्राम है उसको भी चाहे तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को सब्सक्राइब करते हैं तो एक खाली ट्रेनिंग प्रोग्राम नहीं है, इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ आपको एक स्पेशल टूल मिलता है चार्ट प्रीमियम जो आपको हैंड होल्डिंग सपोर्ट प्रोवाइड करता है ट्रेनिंग पीरियड के दौरान, आपको ये चार्ट प्रीमियम जो टूल है बताता है अभी कौन से शेयर्स बॉक्स से बाहर आने के संकेत दे रहे हैं, वहां पे स्टॉप लॉस क्या हो, वहां पे प्रॉफिट कब बुक करें। मतलब थ्योरी के साथ प्रैक्टिकली आपको असिस्टेंस मिलता है। अगर आप भारत के लीडिंग ब्रोकर्स के साथ खाता खोलना चाहते हैं तो उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहे हैं, चाहे तो उसका फायदा उठा सकते हैं। इस एपिसोड में जिन भी कंपनियों के बारे में आपको बताया गया है एजुकेशन पर्पस से बताया गया है, ये कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। जिन कंपनियों के बारे में बताया गया है वहां पे मेरा मेरी कंपनी का निवेश हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है।
मेरा, मेरी कंपनी का, मेरे कंपनी के डायरेक्टर बोर्ड मेंबर्स का Share Market में सोने चांदी में करोड़ों का निवेश है। ये मेरा Disclaimer है, डिस्क्लोजर है। तो आप निवेश करते समय एक बार दोबारा बताना चाहूंगा, रिस्क को एनालाइज करते हुए निवेश करें, आपके financial advisor से सलाह मशवरा करके निवेश करें।
मार्केट के वैल्यूएशन को ध्यान में रखते हुए जो कंपनियां बेहतरीन रिटर्न ऑन इन्वेस्टेड कैपिटल कमाती है, जिनका बिजनेस मॉडल बेहतरीन है, उन कंपनियों में चाहे आप हर महीने सिस्टमेटिकली इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या लमसम पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं पोर्टफोलियो कैसा हो, तो हमारी और एक एक्सक्लूसिव सर्विस है वेल्थ कंपाउंडिंग मशीन, जिसमें हम रेगुलरली पोर्टफोलियो कैसा हो इसको दिखाते हैं। आप चाहे तो उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आज के क्विक एपिसोड में हमने समझा रिजल्ट्स कितने ही बेहतरीन क्यों ना हो, बेहतरीन रिजल्ट्स के साथ बेहतरीन चार्ट स्ट्रक्चर अगर हो तो वहां पे आप ट्रेडिंग की रणनीति बना सकते हैं। अगर रिजल्ट्स बेहतरीन है और शेयर के चार्ट के ऊपर बॉक्स से बाहर आने के संकेत मिल रहे हैं तो वहां पे आप मनी मैनेजमेंट और स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म की ट्रेडिंग हो या लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट हो, हमें एक इंपॉर्टेंट चीज को भूलना नहीं है। Share Market जो है रोलर कोस्टर राइड जैसा होता है। जब रोलर कोस्टर राइड में बैठते हैं तो साधारण हमें अंदाजा होता है ऊपर से नीचे कब जाने वाले हैं, लेकिन Share Market जब ऊपर जाता है हमें पहले मालूम नहीं होता है वो नीचे कब जाने वाला है। तो यहां पे वैल्यूएशन को ध्यान में रखते हुए निवेश करना है और निवेश का पिरामिड बनाना है। तो इस एपिसोड में इतना ही। अगर आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा है तो उसको लाइक जरूर कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको आज का एपिसोड कैसा लगा, वैसे ही कमेंट करके बताइए आने वाले समय में कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं। इस एपिसोड को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, अगले एपिसोड तक हैप्पी ट्रेडिंग, हैप्पी इन्वेस्टिंग। धन्यवाद, थैंक यू।